दोस्तों, गलत लाइफस्टाइल और खान पान की गलत आदतों की वजह से दिल के मरीजों की संख्या काफ़ी बढ़ती जा रही है। इसमें से ज़्यादातर लोग हार्ट Blockage से परेशान रहते हैं। तो आज का टॉपिक यही है, अगर आप Blockage की समस्या से परेशान हैं, आप अपने शरीर की बंद नसों को खोलना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से अंत तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही आसान आसान सा उपाय बताने वाला हूँ, जिसे फॉलो करके आप बंद नसों को खोल सकते हैं। और साथ ही अगर शरीर में किसी भी तरह की दिक्कत ना भी हो ना, तो भी इस रेमेडी को आप अपना सकते हैं। किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, नेचुरल चीजें हैं जिसे आप डाइट में शामिल कर लोगे तो आपको बेहद ही फायदा मिलेगा। चलिए मैं आपको कुछ खाने वाली चीजों के बारे में बताता हूं जिसे रेगुलर डाइट में शामिल करते रहने से बंद नसें खुल जाती है। तो सबसे पहली चीज है इसमें दोस्तों, अभी गर्मी का मौसम चल रहा है तो आप लौकी जरूर डाइट में शामिल कीजिए। आप लौकी का सब्जी या फिर जूस पीजिए। रोजाना एक गिलास लौकी का जूस बनाकर 15 से 20 दिनों तक पियेंगे ना, इससे दोस्तों आपकी नसें मजबूत हो जाएंगी और नसों के अंदर जो Blockage है, कचरा जमा है, वो भी खुलने में आपको मदद मिलेगी। लगातार पूरे गर्मी के मौसम तक आप लौकी का जूस एक गिलास की मात्रा में ले सकते हैं। लौकी का जूस पियेंगे ना तो इससे आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल भी कंट्रोल में रहेगा। शरीर में मोटापा बढ़ा हो तो मोटापा कम होगा। शरीर में अगर यूरिक एसिड बढ़ी हुई हो, ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ है तो वो भी नॉर्मल हो जाएगा। हाई बीपी, डायबिटीज वालों के लिए तो ये वरदान है। सिर्फ एक गिलास लौकी का जूस भयंकर से भयंकर बीमारियों का इलाज कर सकता है। दोस्तों, ये जो लौकी है ये खून में अम्लता को कम करता है, जिससे Blockage की समस्या दूर होती है। इसके अलावा रोजाना लहसुन का सेवन कीजिए। जी हाँ, गर्मी के मौसम में आप कच्चा लहसुन खा सकते हैं, लेकिन कितनी मात्रा में खाना है ये आपको पता होना चाहिए। रोजाना दो कली लहसुन लीजिए, उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लीजिए और एक कप गुनगुने पानी के साथ गटक लीजिए। इससे दोस्तों धमनियां भी साफ होगी और ब्लड सर्कुलेशन भी आपका बढ़ेगा और साथ ही इसके सेवन से आपका दिल भी हेल्दी रहेगा, हार्ट अटैक का खतरा नहीं होगा। देखिए, लहसुन का सेवन इस गर्मी के मौसम में आप छाछ के साथ भी कर सकते हैं, यानी बटर मिल्क के साथ कर सकते हैं, दही के साथ भी कर सकते हैं। आप पानी की जगह बटर मिल्क का इस्तेमाल करोगे ना तो पेट में गर्मी नहीं होगी। जिनके शरीर का नेचर गर्म है, पित्त प्रकृति के हैं, तो वे लोग, अ, दही या फिर मट्ठा के साथ लहसुन का सेवन करें। इसके अलावा अलसी का सेवन कीजिए। अलसी में मौजूद अल्फा लिनोलेनिक एसिड बंद धमनियों को साफ करता है। रोजाना एक चम्मच अलसी का बीज भिगोकर खाइए। अभी गर्मी का मौसम है तो आपको भिगोकर खाना होगा, क्योंकि अलसी की तासीर बहुत ज्यादा गर्म होती है। आप थोड़े से पानी में अलसी को भिगो दीजिए और भीगे हुए अलसी को दही के साथ खा लीजिए या फिर ऐसे ही चबा चबा कर खा लीजिए सुबह थोड़े से मिश्री के साथ। एक चम्मच अलसी खाने से ही आपको बहुत फायदा मिलेगा। इससे धमनियां आपकी साफ हो जाएगी और आपके शरीर को और भी दूसरे फायदे देगा। अनार का सेवन कीजिए। अनार में दोस्तों फाइटोकेमिकल्स होता है जो एक तरह का एंटीऑक्सीडेंट है। यह धमनियों की परत को खराब होने से रोकता है और खून के थक्के भी नहीं बनने देता। इसलिए बचने के लिए आप अनार रोजाना खा सकते हैं, अनार का जूस पी सकते हैं या फिर हफ्ते में दो से तीन दिन अनार को डाइट में शामिल कर सकते हैं। तो इस तरह से दोस्तों इन चीजों को डाइट में शामिल करके आप बंद नसों को खोल सकते हैं।
चलिए, ये तो आपको फॉलो करना ही है, साथ में मैं आपको परहेज बताता हूँ। सबसे मुख्य चीज़ होती है परहेज। आप दवाइयाँ कितनी भी कर लो, अगर परहेज नहीं करोगे तो दवाइयों का फ़ायदा जो मिलने वाला होगा वो भी नहीं मिलेगा। तो अगर Blockage की समस्या हो तो नमक और चीनी का सेवन बिल्कुल कम कर दें। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करें, क्योंकि इससे अटैक का खतरा रहता है। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए आप क्या करें, योगा एक्सरसाइज रेगुलर करें। डीप फ्राई चीज़ें, ऑयली, तली भुनी चीज़ें से दूरी बनाकर रखें। ज़्यादा घी भी आपको नहीं खाने हैं, ध्यान रखिएगा। अगर आप स्मोकिंग करते हो तो स्मोकिंग करना बंद कर दीजिए। धूम्रपान का सीधा असर दिल की धमनियों पर पड़ता है, इसलिए जितना हो सके इससे दूरी बनाकर रखें। अगर आसपास भी कोई स्मोकिंग करता हो तो वहां से दूर चले जाएं। आपको सांस के द्वारा भी सिगरेट के धुएं को नहीं लेना है, इससे आपको समस्या हो सकती है।